Hello friends, welcome back to my channel pratibha bagiya। और आज मैं आ गई हूँ अपने गार्डन की कुछ ट्रेजिडीज दिखाने। और आ, करीब हफ्ते दस दिन से एक लंगूर बहुत ज़्यादा परेशान किया हुआ है हम लोगों को। और मेरे गार्डन में तो बहुत कुछ अब नुकसान भी करने लगा है। और मैंने नीचे ग्राउंड के गार्डन में एक मोरिंगा का प्लांट लगाया हुआ था और उसमें खूब सारी फ्लावरिंग फ्रूटिंग सब कुछ हो रही थी, लेकिन उसको भी पूरा पूरा तहस नहस कर दिया है और सारी डाल तोड़ के नीचे लटका दिया था। तो मेरे गार्डन में उसने बहुत ज़्यादा नुकसान करना शुरू कर दिया है। आप देखेंगे कि मेरे गार्डन में ये इस पॉट में हल्दी लगी हुई थी और इस पॉट को तोड़ दिया था, तो मैंने इसकी Harwesting भी कर ली है। और आपने पिछली वीडियो में देखा ही होगा कि मैंने इसकी Harwesting कर ली है और आज तो और भी ज़्यादा नुकसान कर दिया है। और देखिए मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी लगाई हुई थी, तो पत्ता गोभी को उसने पूरा देखिए पंजे से नोच नोच के खाया हुआ है। हालांकि ऊपर की पत्तियां नोची हैं, अभी जहाँ का बंद हुआ था ये तो नहीं नोचा है, लेकिन इसके भी बीच का हिस्सा अभी बच गया है। लेकिन चार गोभियाँ ऐसी हैं जिनको बिल्कुल बेकार कर दिया है। मैं आपको अभी चलिए दिखाती हूँ। यहाँ देखिए मैंने चार पत्ता गोभी लगाई हुई थी और देखिए बिल्कुल बीच का ही हिस्सा उसने आ, नोच के पूरा खाया हुआ है। देखिए, और सभी को एकदम डैमेज कर दिया है। इसका बिल्कुल बीच से हिस्सा अभी नीचे का बाकी है, लेकिन फिर भी ये गोभी ख़राब कर दी है उसने। और इसमें अभी बचा हुआ है तीन गोभियाँ तो बिल्कुल बेकार हो गई हैं। देखिए इसमें जब बांधना शुरू कर दिया था बीच का तो इसको पूरा नोच के एकदम बेकार कर दिया है। और टमाटर भी बहुत सारे तोड़ रहे हैं, तो हम मैं पीला ही टमाटर तोड़ रही हूँ। कुछ Harwesting उनके आतंक की वजह से करना पड़ रहा है। ये देखिए इतना टमाटर मैंने तोड़ लिया है और अभी बहुत अच्छे से लाल नहीं हुआ है। हालांकि मैं बहुत लाल टमाटर नहीं तोड़ती हूँ, लेकिन जो भी पीले होते रहते हैं उनको तोड़ती रहती हूँ। तो है, और मैं देखिए ऐसे ही टमाटर तोड़ती जा रही हूँ। और जहाँ जहाँ भी मतलब कुछ पीले टमाटर मुझे दिखते जा रहे हैं तो मैं वही सारे तोड़ते चली जा रही हूँ। और नहीं तोड़ूंगी तो फिर आएगा वो ख़राब ही करके चला जाएगा। तो ज़रूरी है तोड़ लेना, ना मिलने से अच्छा है कि हम इस तरह से पीला हुआ तोड़ लेंगे तो इसको रख देंगे तो फिर वो अच्छे से लाल भी हो जाएगा। देखिए काफ़ी अच्छे साइज़ का भी टमाटर लगा हुआ है, घर के ही सीड्स मैंने पौध इसकी तैयार की हुई थी। और ब्रोकली बहुत अच्छी सी रेडी हो गई है और मूली तैयार है, तो उसको भी हार्वेस्ट करेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ ब्रोकली देखिए कितनी अच्छी सी तैयार हो गई है। ये तो काफ़ी अच्छे साइज़ में आ गई है और अभी मैं इसको हार्वेस्ट नहीं करती, लेकिन बंदर की वजह से ही हार्वेस्ट करना पड़ रहा है। और देखिए इससे छोटी-छोटी दो ब्रोकलीज हैं, इनको बस ऐसे ही ढक के, पत्ती से ढक के छोड़ दूंगी और देखूंगी कि ये बच जाएं, और नहीं बचेंगी तो फिर क्या ही कर सकते हैं। लेकिन जो ये ब्रोकली है इसको हम तोड़ लेंगे। और इस तरह से ब्रोकली को देखिए इतना जो ये गांठ है इसी पे से तोड़ लेंगे और ताकि साइड साइड से इसमें फिर से ब्रोकली लगेगी और छोटी ही लगेगी, लेकिन और देखिए इतनी बड़ी ब्रोकली लगी है, इससे अब छोटी छोटी ही लगेगी। फ़र्स्ट Harwesting काफ़ी बड़ी होती है तो हम इसको तोड़ते जाएँगे और जो भी टमाटर दिख रहे हैं उनको भी तोड़ लेंगे, नहीं तो टमाटर भी नहीं मिलेंगे। तो पीला टमाटर ही तोड़ लीजिए। और काफ़ी अच्छा लगता है गार्डन में, लेकिन बस ऐसे जो आतंकवादी घटनाएँ बंदर करते हैं तो उनकी वजह से मन थोड़ा फीका हो जाता है। यहाँ से भी कुछ टमाटर देखिए तोड़ भी ले रही हूँ और यहीं से मुझे मूली भी हार्वेस्ट करनी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी अच्छी मूली लगी हुई है। देखिए बहुत अच्छे साइज़ में मूली लगी हुई है और इसको भी हार्वेस्ट कर लेंगे, वरना ये तो मूली भी उखाड़ लेंगे अगर दिखेगा उन्हें कुछ खाने लायक। देखिए कितने अच्छे साइज़ की मूली लगी हुई है, बहुत ही अच्छा साइज़ आया है मूली का। और मिट्टी अच्छी भी रहे, कुछ भी कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी Harwesting मिलेगी। और देखिए ये सब केवल कोई भी केमिकल fertilizer वगैरह मैं नहीं यूज करती हूँ। इतना अच्छा साइज़ मूली का आया है तो मैं किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट का ही केवल यूज़ करती हूँ और लिक्विड fertilizer, किचन वेस्ट और सरसों की खली, इन्हीं सब का यूज़ करती हूँ। और देखिए कितना अच्छा साइज़ का मूली आया है। वैसे तो ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही मतलब Harwesting मैं करती हूँ, लेकिन अब जो दिख रहा है इसको भी तो तोड़ना ज़रूरी है, नहीं तो मूली पूरा ख़राब करके रख देंगे सब। ये भी देखिए काफ़ी अच्छे साइज़ की मूली आई है। तो ऑर्गेनिक चीज़ें यूज़ करें, अपने घर का ही कूड़ा कचरा यूज़ करें। और अगर आपके पास नहीं पॉट है तो आप बोरी में, थर्माकोल बॉक्सेस में, गत्ते में, झोला प्लास्टिक के, ये सभी चीज़ों में आप vegetables और फ्लावर प्लांट सब कुछ लगा सकते हैं। गार्डनिंग करना इतना इजी है, आप केवल वेस्ट चीज़ों से ही बहुत अच्छी गार्डनिंग कर सकते हैं। तो देखिए दो मूली मैंने उखाड़ ली है। यहाँ देखिए मटर बहुत अच्छे से फूल रही थी और गुच्छों में ऊपर खूब फूल आ गए थे। तो देखिए यहाँ से भी नोच के पूरा बंदर ख़राब करके रख दिए हैं। और फ्लावरिंग देखिए फ्रूटिंग भी होने लगी है। अगर बंदर ना परेशान करें तो कुछ सब्जियाँ लग लग भी जाएं। और ये केवल बंदर बहुत परेशान करते हैं। मैंने दो कंटेनर में मूली लगाई हुई है और इस कंटेनर में भी देखिए काफ़ी अच्छी मूली तैयार हो रही है। तो अभी इसमें से हार्वेस्ट नहीं करूँगी, फ़िलहाल मैंने दो मूली हार्वेस्ट कर ली है और कुछ पॉट को भी मैंने भरा है। किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट से ही भरती हूँ मैं। आप मेरी पिछली वीडियोज़ में देखे होंगे। और इस तरह से देखिए मैंने यहाँ से ब्रोकली हार्वेस्ट तो कर ली है और अब यहाँ से जब साइड साइड से दूसरी ब्रोकली निकलेगी तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगी। यहाँ से देखिए अंकुरण हो भी रहा है, ये फिर से ब्रोकली बनेगी। पत्तियों के ही बीच से जहाँ से पत्तियाँ आती हैं वहीं से अंकुरण होने लगता है। और ये ब्रोकली को तो मैंने दोनों ब्रोकली ढक के रख दी है और अब देखते हैं। और यहाँ पे देखिए ये आलू भी अंदर अच्छे से बन गए होंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि मैंने हल्दी की Harwesting जो की है, पॉट को जो तोड़ दिया था बंदरों ने, उसमें काफ़ी अच्छी हल्दी पड़ी हुई है। तो केवल किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट से आप अपना गार्डन बहुत अच्छे से चला सकते हैं। आप देख रहे होंगे मैं चला भी रही हूँ अपना गार्डन, इसमें कोई भी केमिकल fertilizer वगैरह नहीं डालती हूँ और केवल ऑर्गेनिक चीज़ों से ही उगा रही हूँ मैं अपने गार्डन में फूल और सब्जियाँ। और वेस्ट चीज़ों का ज़्यादा यूज़ करती हूँ। वेस्ट चीज़ें चाहे खाद के लिए हो, मिट्टी बनाना हो, पॉट के लिए हो, तो सभी कुछ वेस्ट पे ही चलता है, क्योंकि गार्डनिंग में जो वेस्ट चीज़ें हैं उनको यूज़ कर लें तो ही अच्छा है। और इधर उधर फेंकने से कचरा ही बढ़ता है, एनवायरनमेंट को नुकसान ही पहुंचता है। और यहाँ पे देखेंगे कितना अच्छा से मैंने गुलदाउदी वगैरह लगाया हुआ है, खूब अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है और अब तो सूख भी रहा है, बहुत सारे फ्लावर पक गए हैं। और यहाँ पे देखिए कैलेंडुला और ये गजानिया, देखिए काफ़ी अच्छे तीन कलर में मैंने गजानिया लगाया हुआ है। और इसको भी देखिए किस तरह से मैंने वेस्ट में लगाया है मटके में, और बहुत ही सुंदर खिल रहे हैं। और इस फूटे हुए तगाड़ में मैंने दो कलर का गजानिया लगाया है और देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो जो पत्ता गोभी बंदरों ख़राब कर दिया है तो मैं उसको निकाल दूंगी, उसको मैं उखाड़ूंगी। और बहुत तकलीफ़ देता है जब आप इस तरह से सब्जियां आपको मिलें भी ना और आप मेहनत करें। तो देखिए दो पत्ता गोभी एकदम बेकार करके, ये दो तो एकदम बेकार हो गए, ये भी छू दिया है लेकिन इसको मैं अभी छोड़ दूंगी, नहीं निकालूंगी। अगर ठीक से निकल गया, बांध लिया तो ठीक, नहीं तो इसको मैं बाद में निकाल दूंगी। और ये दोनों पेड़ तो मैं निकाल ही दी हूँ और काफ़ी अच्छा हेल्दी प्लांट था ये। और गार्डन वेस्ट, किचन वेस्ट सभी चीज़ों का यूज़ मैं गार्डन में ही करती हूँ। इस तरह से मैं इकट्ठा करके रखती हूँ और किचन वेस्ट भी लाके इसी में डालती हूँ। तो देखिए इतनी Harwesting मैंने कर ली है। टमाटर खूब लाल तो नहीं है लेकिन एक केजी के बराबर टमाटर हैं, ज़्यादा ही होगा, कम नहीं होगा। और ये एक इतनी बड़ी ब्रोकली मुझे मिली है, काफ़ी हेल्दी ब्रोकली है। और इसको मैं अभी और छोड़ती तो बड़ी हो जाती, लेकिन बस उखाड़ना ही था। और ये दो मूली, दो मूली ही केवल उखाड़ी है मैंने, अभी मूली दो पॉट में बहुत अच्छे से तैयार है। और देखिए कितना अच्छा साइज आया है मूली का। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर ज़रा भी पसंद आती है, ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.